हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे MIW versus GUJW Dream11 prediction from the grand league point of view, क्योंकि स्मॉल लीग का वीडियो ऑलरेडी मुंबई गुजरात के मैच का आपको मिल चुका है। WPL में विनिंग का सिलसिला जारी है, लेकिन अगर आप अपने ओपोनेंट पे भारी नहीं है तो जल्दी से आ जाइए टेलीग्राम चैनल पे, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में, और यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब करें। भाई एक बार यार लर्निंग तो जरूरी है अर्निंग से पहले, तो एक मैच ऑलरेडी ये दोनों टीम्स खेल चुकी हैं। आइए देखते हैं उस टीम में कैसी टीम ने करोड़ों की विनिंग करी थी, कौन सी टीम थी जो बेस्ट पॉसिबल टीम थी जिसे ड्रीम टीम बोला जाता है। तो भाई उस मैच में हुआ क्या था, एमिलिया कर ने आके चार विकेट निकाले थे और साथ में अच्छी खासी तीस रन की सपोर्टिंग पारी भी खेल दी थी। तो एमिलिया कर तो भाई कैप्टन बन गई थी। भाई 46 not out या 44 not out, कुछ ऐसा 40 प्लस स्कोर किया था और not out रही थी हरमनप्रीत कौर। शबनम इस्माइल ने विकेटें निकाली थी, मेडन वगैरह हर जगह इन्वॉल्वमेंट था, वाइस कैप्टन बन गई थी। मैथ्यूज भी आ गई थी और नेट सीवर भी। नोटिस करोगे तो मुंबई की चार ओवरसीज प्लेयर, यास्तिक और हरमन छह प्लेयर I थी। गुजरात की भी मैक्सिमम ओवरसीज प्लेयर आई थी, क्योंकि केटी या कैथरीन ब्राइस, गार्डनर, तहुहू और बेथमुनी आ गई। एक प्लेयर रह गई थी लिचफील्ड, क्योंकि भाई गुजरात आपको पता है पांच ओवरसीज प्लेयर खिलाना उनको अलाउड है, क्योंकि कैथरीन ब्राइस उनकी एसोसिएट प्लेयर हैं। बाकी तनुजा कंवर को विकेटें मिल गई थी, अट्ठाईस रन भी उन्होंने कर दिए थे और दो विकेट भी निकाल दी थी। तो ये जो थी आपकी ड्रीम टीम, सिंपल सॉर्टेड, कोई बड़ी बात वाली नहीं थी, बस वाइस कैप्टनसी थोड़ी अलग थी जिनको ज्यादा लोग नहीं दे रहे थे इस्माइल को। टोटल मुंबई फेवर जीता था उस मैच में। आप खुद देख लो इस टीम में मुंबई के अच्छे खासे सितारे हैं और सीवीसी भी मुंबई का है। तो ये अपनी ग्रैंड लीग टीम्स के लिए रेडी रखना। मेरी तरह विनिंग करना चाहते हो, आपको अच्छा प्राइज विन करने की कोशिश करनी है, तो उसके लिए आपको बता दूं मैं कोई भेड़ चाल नहीं करता, मैं वो नहीं करता जो लाखों लोगों करते हैं, क्योंकि अगर लाखों लोगों में आपको एक नंबर पे आना है तो उन लाखों लोगों को बीट करने वाली सोच चाहिए। वो सोच मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ मैं कैसे सोचता हूँ, जिससे आप सीख सकते हैं और बहुत लोग ऑलरेडी सीख भी रहे हैं। तो आप जरूर जुड़ जाएं चैनल पे। टेलीग्राम का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन पे है, एकदम मुफ्त है आपके लिए। आज तक मैंने कभी भी एक रुपया नहीं मांगा, ना मैं कभी मांगूंगा। cric11forecast आपके लिए फ्री है, आप ज्वाइन करिए, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। टेलीग्राम का सारे अपडेट्स यहाँ पे मिलते हैं। मेरे नाम पे पैसे मांगने वाले बहुत लोग हैं, किसी को पैसा ना दें, अपना नाम है तो लोग उसको यूज़ करके पैसा मांगते हैं। प्लीज़ कभी भी किसी को पैसा ना दे, मैंने हमेशा से यही बोला है। जो लोग मुझे जानते हैं वो तो ये समझते हैं, नए लोग आके कई बार बुद्धू बन जाते हैं, क्योंकि मेरी विनिंग देख के उनको लगता है यार ये बंदा इतना विन करता है, ये पेड टीम ही देता होगा। भाई हर कोई एक जैसा नहीं होता है, प्लीज़ किसी को पैसा ना दें। ये आप देख रहे हो यहाँ गेम चेंजर ऑडियो सब कुछ बताता हूँ, वेरीफाइड टिक मार्क देखने को मिल रहा है, ग्राउंड डायमेंशंस भी, इवन मेरे वॉइस मैसेजेस रहते हैं एंड तक। तो जरूर टेलीग्राम में जुड़े, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, ये जो घंटी दिख रही है ये घंटी दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरी रेगुलरली वीडियो नोटिफिकेशंस आपको आती रहें। दोस्तों मुंबई इंडियंस की कुछ ऐसी लाइनअप रह रही है, लगातार ये ऐसी लाइनअप ही खिला रहे हैं, तो हम इस लाइनअप के हिसाब से ही अपनी टीम क्रिएट करेंगे।
और ये आपको गुजरात की देखने को मिल रही है। पिछले कुछ मैचेस में स्नेह राणा इंजर्ड है, हरलीन देओल रूल्ड आउट हो गई है, तो इस लाइनअप के आधार पर हम अपनी टीम क्रिएट करेंगे। अब आज के जो बेस्ट सीवीसी है, देखो मुंबई के तीन ओवरसीज प्लेयर मैं हर मैच में रिकमेंड करता हूँ, Hayley Matthews, Nat Sciver, Amelia Kerr. तीनों वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स हैं, तीनों ही ड्रीम टीम्स में रेगुलरली आते हैं, तीनों ओवर डालते हैं, तीनों टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी, ओपनिंग और आपको दो तीन ओवर मैथ्यूज दे ही रही हैं। आज तो सामने बेथ मूनी लिचफील्ड है, और ओवर कर सकती हैं। नेट सिवर आपको ओवर दे रही हैं, दो तीन ओवर भी करती हैं, बढ़िया बल्लेबाजी and catching position, one down पे बल्लेबाजी है। अब थ्री डाउन पे आ रही है एमिलिया कर, पिछले कुछ मैचेस में ओवर्स होने लगे कट, लेकिन ये मत पूछना भाई, ये मत पूछना कि क्यों ले रहे हो आज भी एज कैप्टन ड्रीम टीम में क्यों कह रहे हो कि आ सकती हैं। भाई सिंपल सी बात है, एमिलिया कर लास्ट ड्रीम टीम की कैप्टन थी, इसी टीम के आगे विकेटें थी इतनी सारी और बल्ले से भी कंट्रीब्यूशन आ जाता है। बेथ मुनी और गार्डनर, अगर गुजरात को उलटफेर करना है तो ये दोनों प्लेयर्स को स्टेप अप करना है, तो ये आपकी बेस्ट सीवीसी हो गई। आइए कुछ डिफरेंशियल देखें। साइका इशाक को डिफरेंशियल में डाला था, पिछले मैच में भी तीन विकेट लिए, कुछ टीम्स में भी हमने लिया था। आज भी ध्यान रखना दिल्ली में इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है, एमिलिया कर से ज्यादा विकेट आजकल ये ले रही हैं दिल्ली में जब से मैचेस हुए हैं बेंगलोर के मुकाबले। लिचफील्ड प्लेयर बड़ी हैं, स्कोरिंग अभी तक इनका हाईएस्ट 35 आया, थोड़ा अनलकी भी नहीं है, स्कोरिंग उम्मीद कर सकते हो। देन पूजा वस्त्राकर, भाई बल्ला हो गेंद हो हर जगह से परफॉर्मेंस आ सकता है, टीम के लिए एक यूटिलिटी प्लेयर है। मौका जब कोई प्लेयर का अच्छा काम नहीं आ रहा, पूजा वस्त्राकर स्टेप अप करती है। Mannat Kashyap left arm spinner, बस इनके ओवर कट रहा है, मुझे ये प्रॉब्लम है। और मेघना सिंह, इनकी एक मैंने वीकनेस देखी है, पावर प्ले में अच्छी बॉलिंग नहीं कर पा रही, but after power play, power play खत्म तो ये भाई बहुत बढ़िया डाल रही हैं। पावर प्ले के बाद ये आफ्टर पावर प्ले, पता है क्यों बेथ मूनी स्टार्ट में इनको पावर प्ले के अंदर यूज कर रही थी, बेथ मूनी ने नोटिस कर ली ये चीज, और पावर प्ले के बाद क्या होता है, बेथ मूनी इनको बॉलिंग देती है, लाइन लेंथ इनकी तगड़ी है, खुद स्टंप्स पे आ जाती है, बल्लेबाज आगे भी नहीं घूम पाता। पावर प्ले में बंदा आगे जाता था, लगा देता था, लेकिन आफ्टर पावर प्ले वो ये काम नहीं कर पा रहे, इनको बाउंड्री पे चार फील्डर भी मिल जाते हैं, है ना, पावर प्ले के बाद। जिनको नहीं पता वुमेन क्रिकेट में ना पांच नहीं चार फील्डर्स रहते हैं बाउंड्री पे पावर प्ले के बाद। अब नोट आप करना, जीएल कॉम्बिनेशन हम देख रहे हैं, इसमें मैंने फेवर ज्यादा मुंबई को ही किया है, बट मैंने ना हेडिंग पे जीएल कॉम्बिनेशन ही लिखा क्योंकि रैंडम है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुंबई फेवर ही, एक आध आपको गुजरात फेवर भी दिखेगा, but Mumbai is favourite to win. तो भाई मुंबई अगर डोमिनेट करे जो वो कर रही है हर मैच में, स्पेशली गुजरात के आगे, क्योंकि हेड टू हेड में अभी तक गुजरात ने हराया नहीं इनको, तो आप कैसी टीम रखोगे भाई। मैंने मुंबई के लिए Amelia Kerr, Nat Sciver, Hayley Matthews, Shabnim Ismail सारी ओवरसीज प्लेयर रखी। डिफरेंशियल प्लेयर मैंने डाली साइका इशाक और यास्तिका और हरमन को भी रखा। मैंने सिर्फ ना फीब लिचफील्ड को छोड़ा और कैथरीन ब्राइस को छोड़ा, बाकी गुजरात की इंपॉर्टेंट प्लेयर ली तनुजा कंवर, गार्डनर, लॉरा और मुनी। टोटल भाई फेवरेट है ये मुंबई का, captaincy Nat Sciver, vice captaincy Hayley Matthews को दे दिया। Mumbai is favourite to win. आपने पिछले मैच की ड्रीम टीम देख ली, उसमें मुंबई कैसे जीती थी, वैसा ही कॉम्बिनेशन थोड़ा बना डाला, उसमें एमिलिया और शबनम थी, मैंने यहाँ नेट सिवर मैथ्यूज पे भरोसा किया। वैसा ही कॉम्बिनेशन यहाँ है, लेकिन अब चेस कर रही है। यहाँ मुंबई क्या कर रही थी, बैट कर रही थी, बैट करेगी तभी तो तनुजा कंवर गार्डनर विकेटें निकालेंगी।
लेकिन अगर चेज करे, भाई मैंने अब कवर को नहीं रखा, मुझे विकेट नहीं चाहिए, ब्राइस को रखा है, एक आधी विकेट चले जाए तो मुझे दिक्कत नहीं है, तभी नेट सीवर की बल्लेबाजी आएगी और नेट ये ब्राइस फाइव डाउन बैट भी करती हैं। मैंने लिचफील्ड को रखा, लॉरा को रखा, बेथ मूनी को रखा, गार्डनर को रखा। बॉलिंग में मैंने बड़ा रिस्क लिया, पूजा और साइका को रखा, एक मैंने गजब की प्लेयर नहीं ली, इस्माइल, शबनम इस्माइल को क्यों नहीं रखा भाई? जब मैं चाह रहा हूं Beth Mooney, Laura Wolvaardt, Phoebe Litchfield तीनों टॉप ऑर्डर की बल्लेबाज टिक जाएं, तो भाई शबनम का क्या काम है ना। फिर बड़ा रिस्क है लेकिन लॉजिकल है ना। अगर मैंने रिस्क लिया है शबनम पे, मुझे पता है वो हर मैच में विकेट ले रही है, बट अगर मुझे लाखों को बीट करना है मैं लॉजिक वे से रिस्क लूंगा। आप पिछला मैच याद कर लो, हमने एक बेहद इंपॉर्टेंट प्लेयर छोड़ी थी और चमारी अट्टापट्टू को उसमें कैप्टन किया था, उस लॉजिक से ही किया था। लेफ्टी प्लेयर ऑफ स्पिनर पे फंस जाता है उस लॉजिक से। कौन सी थी वो प्लेयर? यास्तिका भाटिया। यास्तिका भाटिया आउट हुई थी चमारी पे, तो वही लॉजिक रखा भाई, ओपनर रखे हैं तो फिर मेरे को ड्रीम टीम में शबनम का काम कम दिख रहा है। फिर मैंने ऐसा कॉम्बिनेशन बनाया, मुंबई आके चेस करे top three Hayley Matthews, Nat Sciver और यास्तिका के through captain vice captain opener और वन डाउन के प्लेयर को दे दिया। मैंने भाई हरमनप्रीत कौर को नहीं रखा क्योंकि मैं चाह ही नहीं रहा उनकी बल्लेबाजी है, एक से ज्यादा विकेट ही ना जाए, ठीक है, मुंबई की। तो ये चेजिंग है। अब उनके अगर स्पिनर्स उनको जिता दें भाई, जैसे लास्ट मैच में हुआ था, चार विकेट एमिलिया करने ली थी, मैथ्यूज ओपनर भी हैं, ऑफ स्पिन भी करती हैं। अब मैंने भाई शबनम को भी रखा, पूजा को भी रखा, नेट सिवर को भी रखा है, बस इसमें साइका नहीं है। स्पिन से अगर विन करती मुंबई तो ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन है, और इसमें मैंने शबनम को लिया है तो भाई मैंने लॉरा को नहीं रखा ना, कोई विकेट तो अर्ली ले, क्योंकि शबनम इस्माइल आती ही पावर प्ले में है। So when in Shabnam Laura goes out, ठीक है, ये सोच के शबनम अंदर डाली तो लॉरा वुलवार्ट को टीम से बाहर कर दिया। अब बेस्ट ऑफ गुजरात, वैसे तो मेरे को गुजरात से उम्मीद कम है, बट अगर गुजरात को विन करना है it has to be their best player Gardner and उनकी बेस्ट बैटर मुनी, साथ में लॉरा और लिचफील्ड भी स्टेप अप कर सकती हैं। इसमें कवर और ब्राइस को भी रखा है, बाकी तीन ऑलराउंडर्स मेन जो रखी है मुंबई की बेस्ट हैं, और शबनम इस्माइल को भी रखा है। आप इस केस में शबनम इस्माइल को रिमूव कर सकते हो, इनकी जगह आप पूजा को रख लो तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। ये चेंज आप कर सकते हो, बाकी आपको ऐसे ही कॉम्बिनेशन बनाया है मैंने, ठीक है, ये गुजरात फेवर में है। अब ये देख के चलो टीम एक्सपेंसिव, भाई लास्ट डब्ल्यूपीएल की सबसे महंगी प्लेयर गार्डनर थी और सेम प्राइस में नेट सीवर बिकी थी, तो ये दोनों सबसे महंगी प्लेयर बनी थी, उन दोनों को सीवीसी किया। गुजरात मेन प्लेयर है भाई, अगर गुजरात की आधी टीम है ना मुनी और गार्डनर पे ही है, बाकी नौ प्लेयर एक तरफ, ये दोनों एक तरफ। वैसे ही मुंबई के लिए ये तीन ऑलराउंडर बेस्ट हैं जिसमें नेट सीवर पे अच्छा रोल है, ठीक है, तो इन दोनों को सीवीसी किया, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग टीम एडजस्ट कर सकते हो। अगेन लॉरा मुनी है तो शबनम को मैंने नहीं रखा है, यहाँ पे शबनम भी है, पूजा भी है, साइका भी है, तो फिर लॉरा नहीं है। वही जो लास्ट में, लास्ट वाले में लॉजिक था, लॉरा नहीं है, साथ में मैंने फीब को भी नहीं रखा। भाई total Mumbai favour, trend continues. Trend क्या है भाई, मुंबई इंडियंस तीन के तीन हेड टू हेड गुजरात से जीती है, मुंबई इंडियंस गुजरात को बीट करती है, गुजरात की टीम ज्यादातर विकेटें देती है, इस रीजन से मुंबई की छह की छह बॉलर्स कवर कर ली। अब भाई मुंबई ने लास्ट मैच में एक्सपेरिमेंट किया था, सजना से एक ओवर, अमनजोत से एक ओवर, वो रोज नहीं होगा, ठीक है, बाकी कर जाए तो हरमनप्रीत तो उनकी मर्जी। तो ऐसे ट्रेंड के हिसाब से टीम करी है, मुंबई टोटल बॉलर्स फेवरेट कर दिए तो फीब लिचफील्ड और लॉरा वुलवार्ट को ड्रॉप कर दिया।
अब आप दोस्तों देख रहे हो मेरे बाकी के combination off spinner allrounders. Hayley Matthews को कैप्टनसी दे दी भाई, हेले मैथ्यूज का बेस्ट परफॉर्मेंस अभी आना है, वो नहीं आया है, लेकिन वो टीम में गेम में इन्वॉल्व है, ओपनिंग भी है ऑफ स्पिन भी, और गुजरात की बॉलिंग कोई बहुत अच्छी तो नहीं है, इसलिए मैंने भाई कैप्टनसी मैथ्यूज को दे दी, वाइस कैप्टनसी गार्डनर। दोनों टीम्स के बेस्ट ऑफ स्पिनर्स को सीवीसी रख दिया, बाकी बैलेंस टीम है। इसमें मैंने डिफरेंशियल पूजा को रखा है, नोट करना मेरी हर टीम में एक ना एक डिफरेंशियल रहेगा, ठीक है। बाकी ये नॉर्मल टीम है, इसमें फिर ब्लीच फील्ड को नहीं रखा। ये वाली टीम में भी पूजा आपको मिलेगी डिफरेंशियल, इसमें साइका मिल जाएगी, हर टीम में कोई डिफरेंशियल तो है। अब भाई यहाँ लॉरा भी है, मुनी भी है, लिचफील्ड भी है, हाई स्कोरिंग रन मान ली तो फिर शबनम को ड्रॉप कर दिया। भाई ये शबनम को ड्रॉप करना रिस्की नहीं है, मुझे बाद में मत बोलना, शबनम आराम से आके दो विकेट तीन विकेट निकाल सकती है, पिछली ड्रीम टीम की वाइस कैप्टन थी, बट मेरा रिस्क है ये भाई। अगर स्कोरिंग अच्छी खासी होती है, मैंने ऐसी प्लेयर्स रखी हैं, पूजा वस्त्राकर भी ऑलराउंडर ही है, इंडिया के लिए मारी हुई है इन्होंने रन्स भी, और ये आपने देखा है स्ट्रोक लगाती हैं, ब्राइस रन्स कर सकती है, स्कॉटलैंड की ओपनर है, सब ये प्लेयर्स वो हैं जो रन्स कर सकती हैं। अगर हाईएस्ट रन्स बनते हैं बहुत बढ़िया, ऐसा तो नहीं है विकेटें जाएंगी नहीं पीयूष भाई, सात आठ विकेटें जाएंगी, तो नेट सीवर, गार्डनर कर, मैथ्यूज, ब्राइस, वस्त्राकर सब बॉलिंग करती हैं, क्या दिक्कत है, है ना। तो ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है, अगर दो सौ रन बनते हैं टीम्स के तो हाई स्कोर होता है तो मजा आएगा। अब ये लास्ट कॉम्बिनेशन, यहाँ पे हमने देखी थी ऑफ स्पिन ऑलराउंडर, यहाँ हमने देखी है बेस्ट स्पिनर्स। देखो बेस्ट स्पिनर तो अभी भी यही है, गार्डनर ही बेस्ट स्पिनर रहेगी। आप कह सकते हो तनुजा कंवर भी गुजरात के, लेकिन जो number one spinner last dream team की कैप्टन है एमिलिया कर, उनको बैक किया है। दोनों टीम्स की स्पिनर्स को सीवीसी करो तो भाई दोनों टीम्स की विकेट कीपर तो चाहिए ही। एक आधी टीम में यास्तिका को ड्रॉप कर सकते हो, ज्यादा में मत करना। तो दोनों टीम्स की जो बेस्ट स्पिनर हैं, Ashleigh Gardner vice captain, Mumbai की बेस्ट जो है स्पिनर एमिलिया कर, उनको कैप्टन रखा है। साइका को भी रखा है स्पिनर्स वाले कॉम्बिनेशन में, तनुजा को भी, दोनों लेफ्ट आर्म स्पिन करती है। अब एक चीज ध्यान से सुनना, एकदम इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। ये जो एमिलिया कर हैं, दिल्ली में आने के बाद इनकी विकेटें नहीं आई, पहले ग्यारह मैच बेंगलोर में होते उसमें विकेटें ली थी और उनमें ही चार विकेटें इस टीम के सामने थी, बट मैंने बैक किया because ये ग्रैंड लीग है and I think Amelia Kerr is best bowler, बहुत अच्छी लेग स्पिन करती हैं, थोड़ा सा भी उनकी लाइन लेंथ फंस रही है, स्टिल I back her, Gujarat के आगे काम कर सकती हैं, इसीलिए मेरी टीम्स में ये सीवीसी हैं। मैंने आपको अपने नाइन कॉम्बिनेशन शेयर किए, स्मॉल लीग का वीडियो ऑलरेडी दिखा दिया था, आपने स्मॉल लीग नहीं देखा ना तो जल्दी जाके देख लो, मिस मत किया करो। टेलीग्राम लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। सब कुछ मुफ्त है आपके लिए, इसका मतलब ये नहीं है आप वैल्यू करो, क्योंकि मैं आपकी कदर करता हूँ, मैं चाहता हूँ आप भी मेरी कदर करें। अगली वीडियो में मिलने आता हूँ, तब तक के लिए ध्यान रखिए।